नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, वीर वेंकट वाकलपुरी नागपुर जिले में अभी फिलहाल चर्चित हैं क्योंकि इन्होंने लगभग डेढ़ सौ से 200 करोड़ की ठगी कर ली और ठगी किसी पैसे वालों से नहीं की है, ठगी किसानों से की है जिनकी उम्र सत्तर पचहत्तर ऐसे हो या कुछ तो ऐसे भी हैं जो डेथ कर गए। 2005 में डेथ किए, 2006 में उनके नाम पे लोन इशू हो जाता है, 2007 में उनके घर पे नोटिस आता है। कई ऐसे भी हैं। किसानों के साथ में एक बड़ा मजाक करने वाला वीर वेंकट वाकलपुरी के खिलाफ पुलिस कार्रवाई कर रही है और किसानों का कर्ज माफ हो, आरोपी जल्द पकड़ा जाए, इसको लेकर के पूर्व विधायक डी मल्लिकार्जुन रेड्डी और भाजपा के तमाम शिष्टमंडल उप विभागीय अधिकारी रामटेक यानी कि एसडीओ रामटेक पहुंचे। वहां उन्होंने उनके द्वारा उप मुख्यमंत्री और मुख्यमंत्री इन दोनों को पत्र लिखा है कि किसानों का कर्ज माफ किया जाए। किसानों के साथ जो इतना बड़ा अन्याय हुआ, इसमें किसानों की कोई गलती नहीं, वो तो अनजान थे, लेकिन उनके साथ वीर वेंकट वाकलपुरी नामक व्यक्ति ने बड़े पैमाने पे धोखाधड़ी की है। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, इस देश को बनाने वाला गरीब, मजदूर और किसान वर्ग है, जिन्होंने अपनी खून मेहनत से सींचा है इस देश को और बनाया है। और ऐसे में उन मजदूर किसान वर्ग के साथ में अगर धोखाधड़ी हो तो उनके साथ न्याय होना यह लाजमी है और न्याय होना भी चाहिए। ऐसे में पूर्व विधायक डी मल्लिकार्जुन रेड्डी और शिष्टमंडल द्वारा जो मांग की गई कि किसानों के कर्ज माफ होने चाहिए, वो कहीं न कहीं उचित है, क्योंकि किसानों की कोई गलती नहीं, वो निर्दोष है, गलती करने वाला फरार है। पुलिस उसकी जांच कर रही है और उम्मीद करते हैं कि इस पर जल्द कोई ना कोई एक्शन जरूर होगा। खैर, वीर वेंकट वाकलपुरी की कहानियाँ यहीं पे ख़त्म नहीं होती हैं, ये कहानी अभी भी बचे हैं क्योंकि इसके कई कारनामे हैं, कई किस्से हैं। हर एक किस्से पे, हर एक पहलू पे हमारी नज़र बनी हुई है और हर एक किस्सा हम आप तक लेकर आएंगे। आप हमारे साथ बने रहें, देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ, सिर्फ INBCN NEWS पे। सच दिखाए बिना छुपाए। जय हिंद।